क्या राज्यों में चुनाव होने से पहले IAS Officers करेंगे बीजेपी का प्रचार? तो कल Congress ने कुछ ऐसा पोस्ट करा है। चुनाव से पहले मोदी सरकार नए नए हथकंडे आजमा रही है। पहले देश की सेना को आदेश दिया कि वो मोदी सरकार की योजनाओं का प्रचार करे। अब आईएएस अधिकारियों को विकसित भारत संकल्प यात्रा का रथ प्रभारी बनाया जा रहा है। ये आईएएस अधिकारी घूम घूम कर मोदी सरकार का प्रचार करेंगे। सत्ता का दुरुपयोग करने में पीएम मोदी रोज नया रिकॉर्ड बना रहे हैं। हो सकता है कल को आईएएस अधिकारियों को बीजेपी का बूथ प्रभारी भी बना दिया जाए। तो इसी बात पर रिटायर्ड आईएएस Surya Pratap Singh ऐसा लिखते हैं, हेलो रथ प्रभारी आईएएस दोस्तों, सभी आईएएस को बधाई। अब आप कलेक्टर कमिश्नर नहीं, रथ प्रभारी बनेंगे। कल आप रथ चालक भी बन सकते हो। भारत के इतिहास में ये पहली बार होने जा रहा है कि सिविल सेवकों के अधिकारी सरकार के प्रोपोगेंडो मशीनरी के हाथ का खिलौना बनेंगे। विदित हो कि दिनांक 20 नवंबर 2023 से 25 जनवरी 2024 तक भारत सरकार विकसित भारत संकल्प यात्रा निकालने जा रही है। जाहिर सी बात है कि ये यात्रा चुनाव से पूर्व मोदी सरकार की पब्लिसिटी के लिए होगी, यानी चुनाव से पहले आईएएस अधिकारियों को सरकारी रथ पर बैठाकर सरकार अपने कार्यों, कारनामों, झूठ का ढिंडोरा पीटने के लिए आईएएस अफसरों का इस्तेमाल दुरुपयोग करेगी। चूंकि नेताओं के झूठ से तो ऊब चुकी जनता शायद आईएएस के मुंह बुलवाई गई झूठी सच्ची बातों पर विश्वास कर ले। लगता है कि प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से बीजेपी पार्टी अर्थात मोदी जी को चुनाव जीतने में मदद करेंगे आईएएस अफसर। आईएएस प्रजाति के दोस्तों सावधान, अभी आप रथ प्रभारी बने हैं, कल आप बूथ प्रभारी भी बना दिए जाओगे। कुर्सी के लिए चाटुकारिता करते करते अब आपकी हैसियत यही रह गई है, भावी रथ चालक आईएएस महोदय। तो रिटायर्ड आईएएस Surya Pratap Singh के ऐसा लिखने पर आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट के माध्यम से जरूर शेयर करें और वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना भाई।